नमस्कार, मैं हूँ Kumar Gajendra, JANPATH on the spot में आपका स्वागत है। हमारे एक दूसरे social media platform podcast with Kumar Gajendra में भी आपका स्वागत है। अब बात करते हैं दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद kejriwal की। जैसे ही चुनाव नजदीक आए, अरविंद kejriwal का मुफ्त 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 की रेवड़ियों का पिटारा खुल चुका है और अब उन्होंने एक बार फिर से मुफ्त का सौदा बांटने के नाम पर जिस तरीके से वोट मांगने शुरू कर दिए हैं, वो कहीं छिपा हुआ नहीं है। उन्होंने बाकायदा इसके लिए तुरंत एक घोषणा कर दी और घोषणा के बाद जिस तरीके से अब वो जाकर लोगों को ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि देखिए हम महिला सशक्तिकरण का काम कर रहे हैं और इसके लिए हम किस तरीके से महिलाओं की मदद कर रहे हैं। आज शनिवार को टाउन हॉल के अंदर, सिविक सेंटर के अंदर एक बार जो kejriwal ने पूरे तरीके से जो महिला सशक्तिकरण का नारा दिया, वहाँ पर उन्होंने जिस तरीके की बातें की वो सचमुच बहुत हास्यास्पद है। लेकिन वो जानते हैं कि मीडिया में हाइप कैसे लिया जाता है, क्योंकि मीडिया के हाइप की वजह से ही वो आज मुख्यमंत्री हैं। तो उन्होंने आज सीधे-सीधे महिलाओं को, दिल्ली की महिलाओं को संबोधित करते हुए कहा कि वैसे तो हमें पता है कि दिल्ली की बहुत चर्चा है कि दिल्ली की सातों सीटें अरविंद kejriwal जीत रहे हैं, आम आदमी पार्टी जीत रही है, लेकिन आप एक बात समझ लीजिए कि किस तरीके से आम आदमी पार्टी महिलाओं के सशक्तिकरण पर काम कर रही है। और इसलिए आप एक चीज ध्यान रखिए, बहुत बहुत हंसने वाली भी बात हो सकती है, एक बात आप ध्यान रखिए कि अगर पति घर के अंदर आपका पति अगर मोदी मोदी करे तो उसको खाना मत दीजिए, खाना देना बंद कर दीजिए उसको, और आप सोचिए कि आपके सशक्तिकरण के लिए काम कौन कर रहा है। तो यानी कि एक तरीके से देखा जाए कि अरविंद kejriwal अपनी वोट की राजनीति के लिए महिलाओं को भड़काने में लगे हैं। हालाँकि ऐसा कुछ नहीं होने वाला है, क्योंकि ये सब पहले ही अरविंद kejriwal मान चुके हैं कि 2024 का चुनाव हम नहीं जीत रहे, 2029 में हम ये कोशिश करेंगे। तो बहुत बड़ी बात है। और अरविंद kejriwal ने आगे कहा कि जिस तरीके से मैंने, आपके भाई ने, आपके बेटे ने जिस तरीके से आपके पर्स में हजार रुपए हर महीने डालने की जो योजना लाया हूं मैं, ये बहुत बड़ी योजना है और आपका सशक्तिकरण इसी से होने वाला है। लेकिन अरविंद kejriwal ये नहीं अभी तक बता पाए हैं कि आखिर क्या वो दिल्ली के अंदर जो भी महिला होगी, क्या सभी महिलाओं को एक हज़ार रुपए देंगे या इसमें कैटेगरी वाइज महिलाओं को एक हज़ार रुपए दिया जाएगा? देखिए, ये वो आदमी है, ये वो शख्स है कि दिल्ली के अंदर जिस आदमी ने लाडली जो लाडली योजना थी उसको बंद करा दिया पूरी तरीके से लगभग। हम आपको ये बताते हैं पूरे तथ्यों के साथ, आप इसमें सर्च कर लीजिएगा कि दिल्ली की मुख्यमंत्री जो शीला दीक्षित थी, स्वर्गीय शीला दीक्षित, उन्होंने दिल्ली के अंदर जब वो सत्ता में आई थी तो दिल्ली के अंदर उन्होंने एक योजना शुरू की थी, लाडली योजना। लाडली योजना के अंदर जैसे ही जो बच्ची थी जब स्कूल जाना शुरू करती थी, फर्स्ट क्लास में उसका जब एडमिशन होता था किसी लड़की का, किसी बच्ची का, तो उसी टाइम स्कूल को इंस्ट्रक्शंस थी, मेरी बात को बहुत गौर से सुनिएगा कि स्कूल को इंस्ट्रक्शंस थी कि वहीं पर एडमिशन के वक्त ही उस सम, जिस बच्ची का एडमिशन हो रहा है फर्स्ट क्लास के अंदर, उसका उसी टाइम बैंक के अंदर अकाउंट खुलाया जाएगा, खुला दिया जाता था, ये स्कूल की जिम्मेदारी थी। बैंक के फॉर्म भर लिए जाते थे, बैंक का अकाउंट खोल दिया जाता था और जो लाडली योजना का खाता खोल दिया जाता था उसी वक्त। और जैसे जैसे बच्ची आगे बढ़ती जाती थी उसके पैसे स्टेप बाय स्टेप उसके खाते में आते जाते। बारहवीं में जब बच्ची पास होती थी तो उसे एक मुश्त रकम मिलती ताकि उसकी कॉलेज की पढ़ाई इस, इस पैसे से आगे बढ़ सके। ये दिल्ली की मुख्यमंत्री स्वर्गीय शीला दीक्षित जी ने ये योजना शुरू की। लेकिन जब kejriwal साहब आए तो इन्होंने इस योजना को धीरे-धीरे करके ठंडे बस्ते में डाल दिया। और अब यही kejriwal साहब, मतलब आप समझिए, वो योजना गंदी थी, ये जो योजना लाए ये अच्छी थी। उसमें आप समझिए जो बच्चियों के पढ़ाई पर ध्यान दिया गया था ताकि पढ़ लिख कर बच्ची बड़ी अधिकारी बने, अफसर बने, अपनी आगे की पढ़ाई शुरू रख, जारी रख सके। लेकिन इसके अंदर जो हुआ वो ये था कि इसमें ये महिलाओं को एक हजार रुपए प्रति माह देने की बात कर रहे हैं, लेकिन अभी तक इन्होंने ये नहीं बताया कि किन महिलाओं को आखिर एक हजार रुपए दे दिए जाएंगे। धीरे धीरे करके जो दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद kejriwal एंड कंपनी के लोग जिस तरीके से इसको प्रचारित कर रहे हैं, जब इसका पूरा मसौदा हमारे सामने आएगा तो उसमें कैटेगरी बांट दी जाएगी। कैटेगरी में आप समझिए कि कैसे कैटेगरी बांटी जाएगी। जो महिला इनकम टैक्स देती है उसको नहीं मिलेंगे, जो महिला सर्विस करती है उसको नहीं मिलेंगे, जो महिला बिजनेस करती है उसको नहीं मिलेंगे, जो महिला कोई और रोजगार करती है उसको भी नहीं मिलेंगे। तो आखिर वो कौन सी महिलाएं हैं जिनको ये पैसा दिया जाएगा? आप जरा समझिए कि वो किस तरीके की ये कैटेगरी बांटी गई है, यानी कि क्लास जो क्लस्टर्स में रहते हैं, जो झुग्गी झोपड़ियों में रहते हैं, केवल ये उन लोगों के लिए योजना बनाई गई है, जैसे कि अरविंद kejriwal ने पूर्व में योजनाएं बनाई थी। अभी तक ये सामने नहीं आ पाया है कि आखिर ये एक हजार रुपए की जो रकम है किन महिलाओं के खाते में डाली जाएगी। अगर अरविंद kejriwal इसमें बताते हैं, स्पष्ट करते हैं, जैसे कि डीटीसी के बसों के अंदर महिलाओं की यात्रा मुफ्त है, फ्री है, तो वहां पर सभी महिलाओं की यात्रा फ्री है। आप एक बार ये बोलिए, kejriwal साहब ये जरूर बताएं कि आखिर दिल्ली के अंदर जितनी भी महिलाएं हैं उन सबके खातों में एक हजार रुपया डाला जाएगा पर मंथ, तब तो बात बनती है। लेकिन ये जो गोल बोल घुमाया जा रहा है, ये सचमुच सवाल खड़े करता है kejriwal साहब की नीयत पर। और सबसे बड़ी बात यह है कि kejriwal साहब जो दिल्ली के टैक्स पेयर का पैसा है, जो दिल्ली के डेवलपमेंट में लगना चाहिए, उस पैसे को आखिर इस तरीके से मुफ्त की रेवड़ियों में बांट क्यों रहे हैं? और चुनाव आते ही ये वादे क्यों शुरू हो गए हैं? दिल्ली के अंदर डेवलपमेंट के नाम पर कुछ नहीं हुआ है, लेकिन वोट बैंक बढ़ाने के लिए जिस तरीके से आम आदमी पार्टी मुफ्त की रेवड़ियां बांट रही है, सचमुच बहुत चौंकाने वाला है। और आप समझिए कि देश किस तरीके से पीछे जा रहा है, पिछड़ रहा है, दिल्ली खासतौर पे किस तरीके से पिछड़ रही है, पीछे जा रही है, क्योंकि आखिर डेवलपमेंट का क्या हुआ? आज दिल्ली की जनता को, जो युवा पीढ़ी है, दिल्ली की जनता है, उन सबको डेवलपमेंट चाहिए। पक्के रोड हो, अच्छा पानी हो, खड़ंजे हो, सड़कें बहुत अच्छी हों, पुल बहुत अच्छे हों, और अब जो सबसे बड़ी जरूरत है एलिवेटेड रोड की, क्योंकि सड़कों पे आप एनक्रोचमेंट और दूसरी वजहों से जगह बची नहीं है, गाड़ियां चलेंगी कहाँ? लेकिन गाड़ी हम क्या कह गए, अरविंद kejriwal तो पूरी दिल्ली को स्लम क्लस्टर बनाने पे तुले हैं। उनका वोट बैंक सिर्फ झुग्गी झोपड़ियों के अंदर है, इसलिए दिल्ली के अंदर हर तरफ देखो, कहीं भी जाओगे तो आपको झुग्गी झोपड़ियों की एक बड़ी कॉलोनी जरूर मिल जाएगी। ये पूरी प्लानिंग है दिल्ली के इस बेटे की। तो आप मुफ्त की रेवड़ियों में फंसना चाहते हैं या डेवलपमेंट करना चाहते हैं, आप अच्छी सड़कें, अच्छे फ्लाईओवर, अच्छे पुल चाहते हैं, अच्छी इमारतें चाहते हैं या क्लस्टर चाहते हैं, अब ये फैसला आपका है, आपको चुनना होगा आपके लिए अच्छा कौन, मुफ्त का, मुफ्त का सौदा बांटने वाला, कुछ लोगों को मुफ्त का सौदा बांटने वाला, या फिर दिल्ली के अंदर डेवलपमेंट करने वाला। सोचिए आपको क्या करना है। अगर आपको हमारी खबर अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिएगा। कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय जरूर लिखिएगा, इससे हमें ऊर्जा मिलती है। जय हिंद, जय भारत।